Chawda sir lecture के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। कक्षा बारहवीं के physics के अध्याय एक में हमने अक्षीय और निरक्षीय तक पढ़ लिया था। अक्षीय और निरक्षीय मैंने कॉपी और पेन पे समझाई थी आप लोगों को। एक बार अक्षीय स्थिति का व्यंजक जो है वो पूरा मैं बोर्ड पे समझा रहा हूं, आप लोग बहुत ध्यान से यहाँ पे देखिए। अक्षीय स्थिति डेफिनेशन मैंने आप लोगों को जब इसके पहले वाले वीडियो में जब डेरिवेशन पढ़ाया था वहां पे बताया था कि अगर बढ़ाए गए अक्ष पर स्थित होता है तो वो अक्षीय स्थिति कहलाती है। तो अक्षीय स्थिति का जो व्यंजक है वो यहाँ पे देख रहे हैं हम, व्यंजक। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, पास में बेल आइकन को जरूर क्लिक कर दें जिससे आने वाले वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। बहुत जल्द आप लोगों को मैथ्स के वीडियोस भी यूट्यूब पे अवेलेबल होने वाले हैं, तब तक आप लोग physics के वीडियो देखते रहें। अगर आपने पुराने वीडियो नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर एक बार देख लें। हमारा वैसे ज़्यादा नहीं हुआ है, चार पांच वीडियो ही हुए हैं। तो अक्षीय स्थिति को देखते हैं। अक्षीय स्थिति के लिए जो बेसिक है वो इसके पहले वाले वीडियो में जरूर देखना। विद्युत द्विध्रुव, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण और कुलाम का नियम, ये जरूर आप लोग इसके पहले वाले वीडियो में देख लेना। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा, ये चार चीजों की इसमें जरूरत लगती है। हम मान लेते हैं एक विद्युत द्विध्रुव है, एक विद्युत द्विध्रुव लिया हमने इस टाइप से ए और बी, जो प्लस क्यू माइनस क्यू आवेश से मिलकर बना है। एक विद्युत द्विध्रुव ए बी है जो प्लस क्यू माइनस क्यू आवेश से मिलकर बना है, जिसके बीच की दूरी टू एल है, जिसके बीच की दूरी टू एल है। इस विद्युत द्विध्रुव के मध्य बिंदु ओ से आर दूरी पर एक बिंदु P है जिस पर विद्युत क्षेत्र की गणना करना है। कितनी दूरी पर? इस विद्युत क्षेत्र से आर दूरी पर एक बिंदु P है जिस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है। हम यहाँ पे दो क्षेत्र बढ़ा देते हैं, E1 बाहर की तरफ और E2 अंदर की तरफ। इसका रीजन मैं आपको डेरिवेशन के अंदर ही बताऊंगा क्यों लिखेंगे, ठीक है। तो थ्योरी मैंने बोली है, यही थ्योरी इसके पहले वाले वीडियो में पूरी hindi में लिखी हुई है, आप वहां पे इसको इसकी थ्योरी देख सकते हैं कि ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है जो प्लस क्यू माइनस क्यू आवेश से मिलकर बना है, जिसके मध्य बिंदु ओ से आर दूरी पर एक बिंदु पी है जिस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तब बिंदु पी पर बिंदु P पर प्लस क्यू आवेश के कारण, आवेश के कारण बिंदु, तब बिंदु P पर प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु A पर, सॉरी यहाँ बिंदु A पर प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब हमने एकांक एकांक या सॉरी बिंदु आवेश के एक व्यंजक पढ़ा था। बिंदु आवेश का व्यंजक का सेगमेंट यहाँ पे यूज करेंगे किसके लिए, E1 के लिए, क्योंकि जो A है ये प्लस है, प्लस होगा तो बाहर की तरफ जाता है, इसलिए इसके लिए E1, तो E1 बराबर one upon four pi epsilon zero Q upon, अब दूरी कितनी है, इन दोनों की दूरी है ए पी, किसके लिए, बिंदु ए से लेके कहां तक, इस बिंदु पी तक की दूरी कितनी है ए पी, तो ये हो जाएगा ए पी का वर्ग। अब ए पी का मान कैसे पता चलेगा, तो ए पी का मान, इस ए पी का मान हमें नहीं पता है, हमें इस ओ पी का मान पता है। ओ पी का मान है आर, और ये जो ओ ए है, ये ओ ए है टू ए का, टू एल का आधा मतलब एल, तो हम क्या कर देंगे, ओ पी में से ओ ए घटा देंगे तो ए पी निकल जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे ए पी बराबर O P minus O A R minus L, तो यहाँ हो जाएगा इक्वेशन ई वन बराबर one upon four pi epsilon zero Q upon R minus L का होल स्क्वायर, समीकरण नंबर एक। पुनः अभी बिंदु किस पे था, ए पर था, अब किस पे ले लेते हैं, बिंदु बी पर ले लेते हैं। तो बिंदु बी पर क्या होगा, बिंदु बी पर माइनस क्यू आवेश के कारण, आवेश के कारण बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। हमने यहां पे एपी लिया था, अब की बार हो जाएगा बीपी, क्योंकि बिंदु बी से ले रहे हैं, तो ये E2, B के लिए E2, one upon four pi epsilon zero, याद रखना यहां पे भी प्लस नहीं लिखा था इसलिए यहां भी माइनस नहीं लिखेंगे, और ये हो जाएगा BP का स्क्वायर। अब BP का स्क्वायर, बी से लेके पी तक की दूरी, तो बी से लेके पी तक की दूरी है OP plus OB, तो बी पी बराबर हो जाएगा O P plus O B, मतलब ओ पी आर और ओ बी एल, तो आर प्लस एल, तो ई टू बराबर हो जाएगा one upon four pi epsilon zero Q upon R plus L का होल स्क्वायर। ये हो गई आपकी इक्वेशन नंबर दो। तो यहां तक हमने दो इक्वेशन बनाई। अब इसका परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं। तो परिणामी तीव्रता हो जाएगी, परिणामी तीव्रता चूंकि E1 जो है वो बड़ा है E2 से, इसलिए परिणामी तीव्रता होगी E बराबर E1 minus E2, तो E बराबर होगा one upon four pi epsilon zero, E one का मान है Q upon R minus L का square plus one upon four pi epsilon zero Q upon R plus L का स्क्वायर। दोनों में से जितनी चीजें कॉमन होती है कॉमन निकाल देते हैं, तो बचेगा one upon R minus L का स्क्वायर और plus one upon R plus L का स्क्वायर और सॉरी माइनस, और दोनों का एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम लेने में ध्यान रखना दो फॉर्मूले यूज होंगे, तीन फॉर्मूले। One upon four pi epsilon zero Q, यह आ गया आर प्लस एल का whole square minus R minus L का whole square upon R minus L और आर प्लस एल का स्क्वायर। अब आपने देखो तीन फार्मूले कक्षा आठवीं में पढ़े हैं, एक ए प्लस बी का होल स्क्वायर, एक ए माइनस बी का होल स्क्वायर, एक A plus B A minus B वाला। तो यहाँ पे हम तीनों सूत्र लगा देते हैं। तो one upon four pi epsilon zero Q, इसका वर्ग खोलेंगे तो R square L square minus two R L, ये माइनस इंटर करके खोल रहा हूं तो R square minus L square plus two R L हो जाएगा, क्योंकि माइनस इंटर करके खोला है तो माइनस इंटर करेंगे तो ये दोनों माइनस के और ये वाला प्लस का, और नीचे हो गया एक बार प्लस में एक बार माइनस में, तो पहले वाले का वर्ग दूसरे वाले का वर्ग का होल वर्ग, इससे एल से एल कैंसिल, आर से आर कैंसिल, आपका बचा ई बराबर one upon four pi epsilon zero Q, और अंदर बचा ये प्लस का टू आर एल, ये प्लस का two R L, four R L और आर का स्क्वायर माइनस एल का स्क्वायर का होल स्क्वायर। अब देखिए फोर आर एल जो है उसको दो टुकड़ों में कर देता हूं मैं, टू आर अलग कर देता हूं, टू क्यू एल अलग कर देता हूं। तो आप जानते हो टू क्यू एल होता है P, two Q L equals to P, और ये जो नीचे वाले टर्म्स है इसमें एल को त्याग देते हैं, तो हो जाएगा L is very very less than R, तो L त्यागने पर, L त्याग देंगे नीचे से तो आपका क्या बचेगा, आपका बचेगा E बराबर one upon four pi epsilon zero, ये बचेगा टू आर और साथ में P हो जाएगा और नीचे बचेगा R की घात दो की घात दो, तो नीचे हो गया R की घात चार, तो E बराबर one upon four pi epsilon zero two P R और उसकी घात चार, घात चार से ये कटी तो आपका फाइनल डेरिवेशन आ जाएगा one upon four pi epsilon zero two P upon R की घात तीन। यही आपका अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक है। ठीक है, इस पूरे डेरिवेशन को आप लोग अच्छे से समझिए। तो सबसे पहले डायग्राम समझना है कि एक ए और बी विद्युत द्विध्रुव है जो प्लस क्यू माइनस क्यू आवेशों से मिलकर बना है, जिसके बीच की दूरी ट्वेल्व है। इसके मध्य बिंदु ओ से आर दूरी पर एक बिंदु पी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है। फिर हमने पहली इक्वेशन बनाई, दूसरी इक्वेशन बनाई, दोनों को घटाया, दोनों को घटाने के बाद कुछ फॉर्मूले लगाए, काटा पिटी करी, ये मान आया और ये आपका फाइनल मान निकल गया। अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकॉन को जब क्लिक कर दें, जिससे आने वाली वीडियो आप लोगों को मिल जाए। इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं, अगली वीडियो की आप प्रतीक्षा करें, तब तक के लिए धन्यवाद।